सो हे वेलकम दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपनी लाइफ में मजे कर रहे होंगे। तो दोस्तों जैसा कि पिछले कई दिनों से मैं देख रहा हूं आप लोगों का futwork की वीडियो पे काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आया है और मुझे ये सब चीज़ें देखने को मिली है कि आप लोग बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस कर रहे हो। कई लोगों का टेस्ट पास नहीं हो रहा है, कई लोग जो अपना पूरा पूरा समय इसी चीज़ में ही इन्वॉल्व कर दे रहे हैं। अगर आप लोग किसी भी तरीके से इस वीडियो तक आ चुके हो तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आप इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको 20 ऐसे कारण बताऊंगा जो आपको डिसाइड करेंगे कि आपको futwork करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो 10 ऐसे कारण बताऊंगा जिसमें आपको futwork करना चाहिए और 10 ऐसे कारण मैं आपको बताऊंगा कि आपको futwork नहीं करना चाहिए। तो ये जो है मेरा पर्सनल ओपिनियन है, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, तो ये डिपेंड करता है आप लोगों पे, क्योंकि मैं आपके साथ में ये शेयर करूंगा, ठीक है। तो इससे पहले मैं बता देना चाहता हूँ कि जिन भी लोगों को नहीं पता है कि futwork क्या है, वो सबसे पहले जाके मेरी ये तीन वीडियो को देखें जिसमें मैंने सबसे पहले बताया हुआ है कि futwork क्या है और यहाँ पे आप इसका टेस्ट कैसे क्लियर कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। बताना चाहता हूँ अगर आप किसी बैंक का credit card अप्लाई करना चाहते हो तो मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है जहाँ से आप अपना सिबिल स्कोर चेक कर सकते हो और सिबिल स्कोर को सिंपली आपको चेक करना है, उसके बाद में आपको बता दिया जाएगा कि आपके लिए कौन सा कार्ड एलिजिबल है और आप जाके सिंपली अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए अभी बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ में, तो एक बार लिंक जरूर से चेक करना। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि futwork के 10 ऐसे कारण कि हमें futwork क्यों करना चाहिए। तो हम बात करेंगे पॉइंट टू पॉइंट। तो इससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट का वीडियो को प्लीज स्किप मत करना, क्योंकि ये वीडियो आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएगी, ठीक है। और अगर आपका कोई रिलेटिव, आपका कोई दोस्त है तो आप उस तक ये वीडियो पहुंचा सकते हो ताकि उसकी भी थोड़ी सी हेल्प हो जाए। तो अभी दोस्तों बात करने वाले हैं पॉइंट नंबर वन, पहला कारण क्या है futwork करने का, कि ये है Work from Home. जी हाँ दोस्तों, अगर आप Work from Home job करना चाहते हो तो आपके लिए futwork बेस्ट है, आपको जरूर से करना चाहिए। उसके लिए चाहे आप student हो, चाहे आप हाउस वाइफ हो, चाहे आप Part time job ढूंढना चाहते हो, आप Work from Home आप कर सकते हो। आपके लिए सबसे बेस्ट जॉब हो सकती है futwork. सेकंड नंबर में बात करता हूं कि अगर आपको कॉलिंग करना अच्छा लगता है तो आपको futwork करना चाहिए। मीन्स बहुत सारे लोग होते हैं जो लोग बहुत ज़्यादा बोर हो जाते हैं कॉल पे बात करके, जिनको मतलब इरिटेशन से होने लग जाते हैं, उनके सर में दर्द हो जाता है कॉल पे बात करने पे, तो उन लोगों के लिए नहीं है। लेकिन अगर आपको कॉलिंग करना अच्छा लगता है, अगर आप अच्छा ईयरफोन अगर आपके पास है तो आप futwork कर सकते हो। तीसरा जो कारण यह है कि अगर आपके पास अलग रूम है तो आपको futwork जरूर करना चाहिए। दोस्तों ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट था कि आपके पास में अगर अलग रूम है तो ही आपको futwork करना चाहिए, अदरवाइज नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि आपके बैकग्राउंड से आवाज़ आती है। futwork में जो भी कॉलिंग का काम होता है वो एक साइलेंट जगह पर रह के करना होता है। कंपनी वालों को ये बिल्कुल भी मंजूर नहीं होगा कि आपके बैकग्राउंड से कोई चिल्ला रहा है या फिर कोई कुत्ता भौंक रहा है, जैसे कि अभी मेरे बैकग्राउंड में आवाज़ आ रही है। एंड इसके अलावा बहुत सारा शोर शराबा, ये सब जो है कंपनी एक्सेप्ट नहीं करती है। तो अगर आपके पास में अलग रूम है तो आपको futwork करना चाहिए। एंड चौथा जो कारण है वो ये है कि अगर आपके पास में आपके पर्सनल नंबर पे ज़्यादा कॉल नहीं आते हैं तो आपको futwork ज़रूर से करना चाहिए।
अब कुछ लोग ये सोच के कंफ्यूज हो गए कि इसका क्या मतलब है। तो इसका मतलब ये है कि दोस्तों जिस नंबर से आप futwork में रजिस्टर करोगे आप उस नंबर से ही कॉलिंग कर पाओगे और ऑब्वियस सी बात है वो आपका पर्सनल नंबर ही होगा। लेकिन हाँ, futwork में जब भी आप किसी को कॉल करते हो तो किसी भी पर्सन के पास में आपका पर्सनल नंबर नहीं जाता है, ये एक आईवीआर के थ्रू कॉलिंग की जाती है और आपका पर्सनल नंबर हाइड हो जाता है। इस पॉइंट को मैंने क्यों रखा है? इस पॉइंट को मैंने इसलिए रखा है क्योंकि अगर आप अपने पर्सनल नंबर से जब आप कॉलिंग करोगे, जॉब करोगे, तो आपके कोई फ्रेंड्स, आपका रिलेटिव आपके पास में बार बार कॉल ना करे उस नंबर पे, ताकि आपको डिस्टर्बेंस क्रिएट ना हो। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि अगर आपके पास में ज़्यादा कॉल नहीं आती है तो आप futwork कर सकते हो, लेकिन अगर आपके पास में ज़्यादा कॉल आती है आपके पर्सनल नंबर पे तो आप एक सेकेंडरी नंबर प्रेफर कर सकते हो उस नंबर से काम करने के लिए। पॉइंट नंबर फाइव, अगर आपके पास में आ, कोई काम नहीं है या आप कोई Part time job ढूंढ रहे हो तो आपको futwork करना चाहिए, ठीक है। आप इसको Part time बेस पे आप futwork कर सकते हो। छठा रीजन futwork करने का ये है कि आपको जो यहाँ पे सैलरी है वो टाइम पे मिल जाती है, आपको सैलरी के लिए कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। हर हफ्ते की फ्राइडे के रात को नौ से दस बजे तक आपकी जो सैलरी आपके वॉलेट में आ जाती है और वो आप विड्रॉल कर सकते हो किसी भी मेथड से, यूपीआई से, एनईएफटी से। सातवां कारण है कि मेल फीमेल टेंथ पास कोई भी अप्लाई कर सकता है। अब देखो दोस्तों, टेंथ पास ही मैंने क्यों बोला है, टेंथ पास मेरा बोलने का रीजन ये है कि अगर आप टेंथ पास हो तो आप इंग्लिश अच्छे से पढ़ना जानते हो, क्योंकि मैं ये मान चलता हूँ, देखो हो सकता है आठवीं का बंदा भी इंग्लिश अच्छे से पढ़ता हो, नौवीं का भी अच्छे से पढ़ता हो, दसवीं का भी अच्छे से पढ़ता हो, या ऐसा भी हो सकता है कि ट्वेल्थ वाला बंदा भी इंग्लिश अच्छे से ना पढ़ पाता हो। लेकिन टेंथ मैंने इसलिए रखा हुआ है क्योंकि यहाँ पे ना आपका एक Mock call test लिया जाता है जिसमें आपका देखा जाता है कि आप इंग्लिश किस तरीके से बोल पाते हो, इसलिए मैंने मिनिमम क्राइटेरिया टेंथ पास रखा हुआ है। अगर आप टेंथ पास हो और आपको इंग्लिश परफेक्टली बोलना आता है तो आपको futwork जरूर से करना चाहिए। और फिर मैं एक बार बता देता हूँ, अगर आप नाइन्थ में भी हो और आप एट्थ में भी हो और आपकी इंग्लिश अगर अच्छी है, आप अच्छे से पढ़ना जानते हो, तो भी आप इस जॉब को है वो कर सकते हो, आपको जॉब जरूर से करनी चाहिए। आठवां रीजन futwork करने के ये दोस्तों कि यहाँ पे जो है ना आपको ट्रेनिंग अच्छे से दी जाती है। ऐसा नहीं कि यहाँ पे आपको सिर्फ काम ही कराया जाएगा, नहीं, इस जॉब में जब भी आप इस जॉब को आप करोगे तो आपको बाकायदा ट्रेनिंग दी जाती है। अब इस ट्रेनिंग से फायदा क्या दोस्तों, यहाँ पे जो है ना आपकी स्किल इंप्रूव होती है, आपको ना पता चलता है कि कंपनीज में किस तरीके से काम होता है, कॉलिंग का काम किस तरीका हो, किस तरीके का होता है। ये सारा एक्सपीरियंस आपको इस futwork में आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे इनबाउंड प्रोसेस नहीं है, यहाँ पे आउटबाउंड प्रोसेस है। आउटबाउंड प्रोसेस का मतलब होता है आपको सामने से कॉल करना होता है, आपके पास में इनकमिंग कॉल नहीं आती है। तो ये चीज़ मैं बताना भूल गया था आपको, मैं आपको बता देता हूँ कि futwork में आपको आउटबाउंड प्रोसेस कॉल होती है, जो आपके पास में कस्टमर के नंबर होते हैं और आपको खुद से कॉल करना पड़ता है, ठीक है, आपके पास में कॉल आती नहीं है। एंड दोस्तों नाइन्थ जो पॉइंट है वो ये है कि आपको ना डेली पाँच से छः घंटे लगातार काम अगर आप करते हो तो आप दस से ग्यारह हजार रुपये पर मंथ आप कमा सकते हो, राइट, जो कि आपको वीकली पेमेंट में रिसीव हो जाएगा। तो ये नौवां कारण था आपको futwork करने का। कहने का मतलब क्या है, अगर आप पाँच से छः घंटे अगर आप डेली करते हो ना तो आप ये लगा सकते हो कि महीने का आठ से दस हज़ार मिनिमम आप यहाँ से जो है वो अर्निंग कर पाओगे। और दसवां और आखिरी रीज़न futwork करने का यह है कि अगर आपके पास में ये स्मार्टफोन है और आपके पास में किसी भी कंपनी का बढ़िया क्वालिटी का ईयरफोन है और आपके पास में अच्छा इंटरनेट है और साथ ही साथ उस सिम में अनलिमिटेड रिचार्ज है, जो कि ऑब्वियस सी बात है आजकल तो सब में अनलिमिटेड रिचार्ज होता ही होता है, तो आपको futwork जरूर करना चाहिए। तो ये 10 कारण ऐसे थे कि आपको futwork करना चाहिए। अब हो सकता है आप लोग आधी वीडियो देखती और इस वीडियो को स्किप कर जाओ, पर आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि ये 10 कारण जो है ये नॉर्मल आपको हर कोई यूट्यूब पे बता रहा होगा और जो कि मैंने भी आपको बताया, क्योंकि मुझे एक क्लैरिफिकेशन वीडियो बनानी थी इसलिए मुझे चीज़ें आपको बतानी पड़ी। अब मैं बात करने वाला हूँ 10 ऐसे कारण के बारे में जिसे आपको जरूर से सुनना चाहिए। हो सकता है आपका मन भी बदल जाए, क्योंकि मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, क्योंकि बहुत सारे लोगों का टाइम वेस्ट हो रहा था इस futwork को लेके, किसी कॉलिंग में परेशान था, कोई किसी चीज़ में परेशान था। मेरे पास इतने मैसेजेस, इतने कॉल, इतने व्हाट्सअप आते थे कि मैं परेशान हो जाता था। इसीलिए मैंने इस दस वीडियो, इस 10 रीजन को डेडिकेटेड रखा है ताकि आप लोग डिसाइड कर पाओ कि आपको क्या करना है। दोस्तों अब मैं बात करने वाला हूँ ऐसे 10 रीजन की कि आपको futwork क्यों नहीं करना चाहिए। उससे पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि मेरा किसी भी कंपनी के साथ में कोई भी पर्सनली खुंदस नहीं है। मैं ये जो वीडियो बना रहा हूँ अपने पर्सनल ओपिनियन पे बना रहा हूँ, मेरे को इस वीडियो का ना ही पैसा मिला है और ना ही मैंने किसी को पैसा दिया है, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। तो चलिए अभी मैं बात करने वाला हूँ अगले ऐसे 10 पॉइंट के कि आपको futwork क्यों नहीं करना चाहिए। सबसे पहला रीजन दोस्तों ये है कि Mock call बहुत ही मुश्किल से पास होता है और प्रोजेक्ट टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा मुश्किल से पास होता है। दोस्तों सबसे ज़्यादा जो इशू आ रहा है लोगों को, इवन मुझे भी ये प्रॉब्लम हुई थी कि यहाँ पे जो Mock call है ना बहुत ज़्यादा मुश्किल से पास होता है और अगर Mock call पास हो भी जाता है ना तो यहाँ पे प्रोजेक्ट आपको बहुत ज़्यादा मुश्किल से मिलते हैं। यहाँ का जो कॉम्पिटिशन है इतना ज़्यादा बढ़ चुका है कि आजकल हर बंदा futwork पे अप्लाई कर रहा है और इनके पास में इतने सारे लोगों की डिमांड है कि ये लोगों को बहुत ज़्यादा चुन चुन के ले रहे हैं। तो आप इस चीज़ को बताना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था कि यहाँ पे जो है ना आपका टेस्ट बहुत ज़्यादा मुश्किल से पास हो रहा है, जिसके लिए आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान भी हो रहे होंगे। अगर आप में से कोई ऐसा लोग है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना। दूसरा रीज़न जो दोस्तों ये futwork ना करने का वो ये है कि यहाँ पे जो प्रोजेक्ट है ना थोड़ा मुश्किल से मिलता है और अगर मिल भी जाता है ना तो मिलने के बाद सिलेक्शन बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। मतलब यहाँ पे आपका Mock test लेंगे, आपसे आपको ट्रेनिंग ज्वाइन कराएंगे, आपको आ, सिखाएंगे, उसके बाद भी अगर आप छोटी सी भी आप गलती कर देते हो ना तो आपको रिजेक्ट कर दिया जाता है। मतलब हाई फाई प्रोजेक्ट की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, अगर प्रोजेक्ट ईजी सा है तो आपको ले लिया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर प्रोजेक्ट थोड़ा सा हाई लेवल का है, यहाँ पे मैं किसी पर्टिकुलर कंपनी का नाम नहीं लेना चाहता हूँ, बस आप समझ जाए, अगर कोई हाई लेवल का प्रोडक्ट है, जैसे कोई डिलीवरी कंपनी है उसका कोई प्रोजेक्ट है, तो यहाँ पे जो है ना आपको बहुत ज़्यादा टेस्ट लिया जाता है और आपको eighty to seventy to eighty percent ना आपको फेल किया जाता है। और वो इसलिए फेल किया जाता है क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा स्किल्ड बंदे चाहिए होते हैं। तो यहाँ पे आपका जो टाइम है वो वेस्ट हो सकता है, तो इस चीज़ को आप ज़रूर से ध्यान रखना।
तीसरा रीज़न तो दोस्तों ये है कि कॉलिंग और टारगेट का प्रेशर सबसे ज़्यादा रहता है। दोस्तों ये तो ऑब्वियस ही बात है, आप लोग कहोगे भाई अब जॉब है तो करना तो पड़ेगा, बट हाँ दोस्तों कॉलिंग का प्रेशर रहता ही रहता है। अब देखो कहने के लिए तो पार्ट टाइम वर्क है, लेकिन ये लोग ना आपके पास में कॉल करके आपको ऐसे भी बोलेंगे कि भाई आप लॉगिन क्यों नहीं कर रहे, आप काम क्यों नहीं कर रहे, आपको इतना टारगेट कंप्लीट क्यों नहीं हुआ। हालांकि वो बात अलग है कि यहाँ पे आपको अच्छा खासा इंसेंटिव देखने को मिल जाता है आपकी अर्निंग अच्छी करने के लिए, तो ये काफ़ी अच्छा पॉइंट भी है। लेकिन यहाँ पे जो है ना टारगेट प्रेशर थोड़ा सा ज़्यादा रहता है, आप लोग है ना इरिटेट हो गए इसको छोड़ भी सकते हो। तो किसी चीज़ को आप छोड़ोगे फिर आप एक्सपीरियंस लोगे तो कहीं ना कहीं आपका टाइम ही वेस्ट होगा। इसलिए मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ कि कॉलिंग प्रेशर थोड़ा सा ज़्यादा रहता है। अगर आपको सच में पैसों की ज़्यादा दिक्कत है, अगर आप सच में जॉब करना चाहते हो तो वो प्रेशर भी आपको प्रेशर नहीं लगेगा, आपको ज़रूर से करना चाहिए, ठीक है। एंड चौथा दोस्तों जो रीज़न ये है कि मैं आपको वो ऑलरेडी बता चुका हूँ कि अगर आपके पास में अलग रूम नहीं है तो आपको नहीं करना चाहिए, ये आपका चौथा रीज़न है। एंड पांचवा रीज़न दोस्तों ये है कि अगर आपके पास में पर्सनल कॉल ज़्यादा आती है तो आपको नहीं करना चाहिए, मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। एंड दोस्तों उसके बाद में जो अगला जो पॉइंट है वो ये है कि अगर आप पार्ट टाइम करने की सोच रहे हो ना तो आपको नहीं करना चाहिए। अब बोलोगे यार पवन भाई अभी थोड़ी देर पहले आपने बताया था कि अगर आप पार्ट टाइम जॉब ढूंढ रहे हो तो आपको करना चाहिए, लेकिन अब मैं यहाँ पे ऐसा क्यों कह रहा हूँ दोस्तों? अब मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे ना पार्ट टाइम सिर्फ पार्ट टाइम कहने के लिए, क्योंकि आप futwork में अगर आप पाँच से छः घंटे काम करते हो, आप लोग तो सोचोगे पार्ट टाइम है, लेकिन वो पाँच से छः घंटे काम करने के लिए आपको सात से आठ घंटे देने पड़ जाएंगे। इस बात को आप लिख के रख लो कि भाई ये बात पवन ने कही थी, क्योंकि मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। आपको यहाँ पे एक टारगेट होता है तीन से चार घंटे का, अगर आप कंप्लीट करते हो आपको इंसेंटिव मिलता है, लेकिन उस तीन से चार से पाँच घंटे को कंप्लीट करने के लिए सात से आठ घंटे मुझे काम करना पड़ता है, क्योंकि कुछ कॉल्स ऐसी होती हैं जिसका आपका टाइम जो है काउंट नहीं होता है। यहाँ पे जो भी आपका पैसा होता है वो कनेक्टेड कॉल्स का ही मिलता है। जैसे कई बार हम किसी कस्टमर को कॉल करते हैं तो कनेक्टेड कॉल्स का जो टाइम है वो काउंट नहीं होता है, जब कस्टमर कॉल उठा लेता है तो वो वाला टाइम काउंट होता है। तो आपका कुल मिला के पाँच से छः घंटे का टारगेट पूरा करने के लिए आपको सात से आठ घंटे आपको यहाँ पे काम करना पड़ता है। और बीच में आप कहीं ना कहीं गैप भी तो लोगे, ऐसा तो नहीं है कि आप लगातार बोलते जाओगे, आप रोबोट तो हो नहीं, आपको गैप तो चाहिए होगा। तो यहाँ पे जो है आपका थोड़ा सा समय जाएगा और पार्ट टाइम नाम की चीज़ आपकी खत्म हो जाएगी। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखना, अगर आप पार्ट टाइम करना चाहते हो तो ये आपके लिए नहीं है। एंड दोस्तों अगला जो क्वेश्चन ये है कि अगला जो रीजन ये है futwork ना करने का, ना करने का वो ये कि यहाँ पे आपको गूगल फॉर्म भी फिल करवाते हैं ऑन द कॉल. अब जो लोग futwork में काम कर रहे होंगे उनको तो ये चीज़ पता होगी, लेकिन जिन लोगों को नहीं पता उनको मैं बता देता हूँ कि गूगल फॉर्म क्या होता है। इनका एक futwork ऐप है जिस ऐप से इनकी कॉलिंग होती है। देखो डायरेक्टली कॉल करना हो फिर तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये लोग डायरेक्ट कॉल कॉल पे फॉर्म भी फिलअप करवाते हैं। आपको साइमल्टेनियसली फोन को मिनिमाइज करके आपको फॉर्म भी फिल करना पड़ेगा, आपको कस्टमर के साथ अटेंटिव भी रहना पड़ेगा, वो जो बोला उसको सुनना ही पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आप कॉपी पेन पे भी आप लिख सकते हो, लेकिन फिर आप सोच कर देखो आपको एट अ टाइम आपको एक फॉर्म भी फिल करना है, आपको कस्टमर की क्वायरी भी आपको सोल्व करनी है, आपका अगर किसी भी डाटा बेस का आपका फीडबैक का है आपको वो भी काम करना है, आपको फॉर्म भी फिल करना है, मतलब कि कुल मिला के ना थोड़ा सा प्रेशर का काम यहाँ पे हो जाता है, जो कि पहले टाइम पे ऐसा नहीं था, लेकिन अब इन्होंने कुछ प्रोजेक्ट के अंदर ये स्टार्ट कर दिया है। तो मेरा बताना आपको मेरा फर्ज था, तो आप इस चीज़ को आप किस तरीके से देखते हो वो आप खुद से पूछ सकते हो।
अगला दोस्तों futwork ना करने का रीज़न ये है कि थोड़ी सी गलती करती इस प्रोजेक्ट से आपको निकाला जा सकता है। अब आप लोग बोलोगे यार ये तो नॉर्मल सी बात है, बट हाँ ये नॉर्मल सी बात है, लेकिन ये उन लोगों के लिए नॉर्मल बात नहीं है जिन लोगों ने बहुत ज़्यादा मेहनत करके, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करके, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करके अपना टाइम देके यहाँ पे चीज़ें सीखी और उन्होंने एक छोटी सी गलती करी और उनको प्रोजेक्ट से बाहर निकाल दिया। ये चीज़ें दोस्तों मेरे कई दोस्तों के साथ देखने को मिली है। यहाँ पे छोटी सी आपने अगर गलती करी तो आपको एक वार्निंग कॉल आती है, आपने उस गलती को सुधारा तो ठीक है, नहीं सुधारा नेक्स्ट टाइम जैसी गलती हो आपको तुरंत निकाल दिया जाएगा। ये नहीं देखा जाएगा कि आपने कितनी मेहनत करी, आपने क्या कुछ किया, बस आपको निकाल दिया जाएगा और उस प्रोजेक्ट से रिलेटेड जो भी प्रोजेक्ट होगा वो आपको नहीं मिलेगा, और मिलेगा भी तो आपको मिलने में बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। एंड दोस्तों अगला जो रीज़न ये है वो ये है कि मैक्सिमम प्रोजेक्ट पर आपको सिलेक्ट ही नहीं किया जाता। मैक्सिमम प्रोजेक्ट पे आप लोगों को सिलेक्ट किया ही नहीं जाता। यानी ये मान के चलो अगर आपके पास में 10 प्रोजेक्ट है तो 10 में से छः से 7 प्रोजेक्ट पे आपको सिलेक्ट ही नहीं किया जाएगा। उसके लिए आपको परफेक्ट इंग्लिश का आना जरूरी है। दोस्तों मेरी खुद की इंग्लिश इतनी परफेक्ट नहीं है क्योंकि मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ आपको। आपको परफेक्ट इंग्लिश का आना कंपलसरी है अगर आप यहाँ पर आपको मैक्सिमम प्रोजेक्ट चाहिए। लेकिन अगर आपकी इंग्लिश कमज़ोर है, अगर आप हिंदी ही अच्छा बोलते हो और अगर आप इस जॉब को करना चाहते हो तो आपके लिए थर्टी टू फोर्टी परसेंट जॉब ही अवेलेबल है और उनमें से भी कुछ प्रोजेक्ट पे कॉम्पिटिशन होता है, तो आप खुद को एनालाइज कर सकते हो। ये मेरा ओपिनियन था। एंड दोस्तों लास्ट में ये एक कोई कोई पॉइंट नहीं है, लेकिन हाँ ये मैं आपको वैसे ही बताना चाहता हूँ दोस्तों, ये फुटवेयर की जॉब ऐसी जॉब है ना जिसे आप करते करते आप ना बोर हो ही जाओगे, क्योंकि ये मैंने खुद से भी देखा है, आप बोर हो जाओगे। आप लोग बोले अरे छोड़ यार क्या मैं कर रहा हूँ, लेकिन दोस्तों कोई भी जो काम है वो छोटा है बड़ा नहीं होता है। अगर आप लोगों को अर्निंग करनी है तो आप ज़रूर से कर सकते हो। मेरा काम आप लोगों को ये वीडियो पहुँचाना था क्योंकि बहुत सारे कमेंट आ रहे थे, आप लोग बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में थे। एंड दोस्तों वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई, इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। लेकिन दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे आ ही गए हैं और आपको वीडियो अच्छी लगी है और आप फ्यूचर में ऐसी ही वीडियो और चाहते हैं तो आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर से कर देना। तो हम मिलते हैं ऐसी अगली ही वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।